Good afternoon all of you. आज मैं आपको स्टील रूल के बारे में बताऊंगा। यह एक डायरेक्ट मेजरिंग टूल है। इसके द्वारा हम वर्कशॉप में किसी जॉब की माप लेने के लिए करते हैं। इसका लिस्ट काउंट 0.5 mm या एक बटे दो एम एम होता है, यानी वह छोटी से छोटी माप जो हम इसके द्वारा ले सकते हैं वह इसकी लिस्ट काउंट कहलाती है। ये स्टेनलेस स्टील तथा स्प्रिंग स्टील के बने होते हैं। इनका अधिकतर साइज 6 इंच, 12 इंच, 24 इंच इत्यादि होता है। छोटी माप लेने के लिए इस स्टील रूल का प्रयोग किया जाता है। अगर हमें बड़ी माप लेनी होती है तो उसके लिए स्टील टेप का हम प्रयोग करते हैं। इसके द्वारा हम मीट्रिक तथा ब्रिटिश दोनों में माप ले सकते हैं। यह आपको एक स्टील रूल दिखाया गया है। इसमें आप देख रहे हैं, इसमें एक साइड में one two three four five six से लेकर थर्टी सेंटीमीटर तक के निशान बने हुए हैं, जिसको हम मीट्रिक सिस्टम कहते हैं। इसमें एक सेंटीमीटर को दस बराबर भागों में बांटा गया है। इसमें एक डिवीजन का मान एक एम एम होता है। इस प्रकार से एक एम एम को भी दो भागों में बांटा गया है, जिसका मान एक बटे दो एम एम या पॉइंट फाइव एम एम होता है। इधर आप देख रहे हैं स्टील रूल के दूसरे साइड में वन टू थ्री फोर से लेकर यहाँ बारह इंच तक के निशान बने हुए हैं, यानी इसके द्वारा हम 12 इंच तक की माप ले सकते हैं। इसमें आप देख रहे हैं एक इंच का मतलब 2.54 सेंटीमीटर या 25.4 एम एम होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक इंच को 32 बराबर भागों में बांटा गया है, यानी एक बटे बत्तीस इंच। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक इंच को चौंसठ बराबर भागों में बांटा गया है, यानी एक बटे चौंसठ इंच। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक इंच को सोलह बराबर भागों में बांटा गया है, एक बटे सोलह इंच। और अगर हम एक इंच को आठ बराबर भागों में बांटते हैं, यहाँ पर देखिए one two three four five six seven और एट, तो ये जो है एक बटे आठ इंच या आठ सूत कहलाता है। इस प्रकार से एक इंच में आठ सूत होते हैं, यानी एक डिवीजन का मान एक सूत होता है। यहाँ पर आप पीछे देख रहे हैं, यहाँ पर हमें एक कन्वर्जन टेबल दिखाई गई है, यानी इसमें लिखा गया है लेफ्ट साइड इंच और राइट साइड एम एम लिखा गया है। वन इंच इक्वल टू पच्चीस दशमलव चार एम एम, इस प्रकार टू इंच बराबर पचास दशमलव आठ एम एम, इस प्रकार से ये सारी एक टेबल दी गई है। और नीचे आप देख रहे हैं इसमें टेप ड्रिल साइज लिखा हुआ है। अगर हमें कितने एम एम के टेप के लिए कितने साइज का ड्रिल चाहिए या कितने साइज के ड्रिल के लिए हमें कितने एम एम की टेप चाहिए, ये भी एक जो है हमें सारणी दी गई है। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है एम वन टेप के लिए पॉइंट सेवन फाइव एम एम की हमें ड्रिल चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पर लिखा गया है एम सिक्स टेप साइज के लिए हमें फाइव एम एम का ड्रिल साइज़ चाहिए। और इसके नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर W W U N F लिखा हुआ है। यू एन एफ का मतलब होता है यूनिफाइड फाइन थ्रेड, यानी जो थ्रेड साइज़ होता है किसी भी स्क्रू का, वो हमें अगर ज्ञात करना है उसके लिए टेबल दी गई है। इस प्रकार से मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो स्टील रूल है इसके बारे में समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, थैंक्स।